हेलो, नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पार्थियन वंश का इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, पढ़ते हैं पार्थियन वंश। लेकिन पार्थियन वंश पढ़ने से पहले मैं आपको याद दिला देना चाहती हूँ कि आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको परीक्षा की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण इतिहास के बिंदु हैं वो मिल सके। तो चलो देखते हैं पार्थियन वंश। पार्थियन वंश तथा शकों का इतिहास एक दूसरे से अत्यधिक उलझा हुआ है, ठीक है। अंततः उसे अलग-अलग करना एक कठिन कार्य है। पार्थियन वंश के लोग पार्थिया के निवासी थे। पार्थिया बैक्ट्रिया के पश्चिम की ओर कैस्पियन सागर के दक्षिण पूर्व में स्थित सेल्यूकसी साम्राज्य का सीमावर्ती प्रांत था। पार्थियन वंश को भारत में पहलव तथा पल्लव वंशों के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। पार्थियन वंश है इसको भारत में पहलव तथा पल्लव वंशों के नाम से भी जाना जाता है। तृतीय शताब्दी ईसा पूर्व के मध्य बैक्ट्रिया के साथ ही पार्थिया के यवन क्षत्रप ने भी अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी, परंतु शीघ्र ही पूर्व की ओर से आने वाले कुछ व्यक्तियों ने यवन शासक की हत्या कर दी तथा उन्होंने जिस साम्राज्य की नींव डाली वह पार्थियन वंश नाम से विख्यात हुआ। पार्थियन वंश का संस्थापक, पार्थियन साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक मिथ्रदात प्रथम, जो एक सौ इकहत्तर से 130 ईसा पूर्व में था, मिथ्रदात प्रथम था। पूर्व में उसने जेड्रोसिया, हेरा तथा सीस्तान की विजय की थी। उसके बाद फ्रात द्वितीय तथा आर्तवान राजा हुए, जो शकों के विरुद्ध युद्ध में मारे गए। मिथ्रदात द्वितीय इस वंश का सबसे प्रतापी राजा था। उसने शकों को परास्त किया तथा सीस्तान और कांधार पर अधिकार कर लिया। इन मिथ्रदात द्वितीय के बाद पार्थियनों का सीस्तान, आरकोसिया, एरिया तथा काबुल घाटी में अधिकार बना रहा। इन प्रदेशों से मिले हुए सिक्कों से अनेक राजाओं के नाम ज्ञात होते हैं। पहले वे पार्थियन नरेशों के गवर्नर थे, परंतु बाद में स्वतंत्र हो गए तथा इंडो यूनानियों को परास्त कर उन्होंने भारत के कुछ भागों पर अधिकार भी कर लिया। भारत पर आक्रमण करने वाले पार्थियन सरदार सीस्तान तथा आरकोसिया से आए थे। उन्हीं को भारतीय ग्रंथों में पहलव कहा गया है। पार्थियन राजाओं में प्रमुख राजा कौन कौन से थे देखिएगा। वोनोनीज, जिस समय शक शासक मेउस गंधार में शासन कर रहा था, वोनोनीज सीस्तान, आरकोसिया तथा एरिया का राजा था। वह अपने सिक्कों पर महाराजा धीराज की उपाधि धारण करता है। उसके कुछ सिक्के यवन नरेश यूक्रेटाइडीज के सिक्कों के अनुकरण पर ढाले गए हैं। इस प्रकार के सिक्कों पर यूनानी तथा खरोष्ठी दोनों ही लिपियों में लेख प्राप्त हुए हैं। सिक्कों के पृष्ठ भाग पर उसके भाई सप्लोर तथा भतीजे सपलगडम के नाम मिलते हैं। ऐसा लगता है कि ये दोनों उसके प्रांतीय शासक थे। स्पेलेरिस स्पेलेरिस नामक जो राजा था वो देखिएगा। वोनोनीज के बाद स्पेलेरिस राजा हुआ। उसके कुछ सिक्कों के मुख भाग पर यूनानी लिपि में स्पेलिरिस का नाम तथा पृष्ठ भाग पर शकनरेश एजेज का नाम खुदा है। इससे प्रतीत होता है कि शकनरेश उसकी अधीनता में उपराजा था। इससे पता चलता है कि पार्थियनों का तक्षशिला पर अधिकार था। अगला राजा आता है गोंडोफर्नीज। यह पार्थियन वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली राजा था। उसके शासनकाल का एक अभिलेख तख्ते-वाही पेशावर जिले में स्थित है, प्राप्त हुआ है, जिस पर 103 की तिथि दी गई है। इसी यदि इसे विक्रम संवत की तिथि स्वीकार किया जाए तो ऐसा निष्कर्ष निकलता है कि वह 103 माइनस सत्तावन अर्थात छियालीस ईस्वी में राज्य कर रहा था। यह तिथि उसके राज्यकाल के 26वें वर्ष की है। अतः उसने 20 वर्ष 20 ईस्वी अर्थात 26 माइनस छियालीस माइनस छब्बीस में शासन कार्य प्रारंभ किया था। गोंडोफर्नीज के सिक्के पंजाब, सिंध, कांधार, सीस्तान तथा काबुल घाटी में पाए गए हैं। इससे उसके साम्राज्य के विस्तृत होने की सूचना मिलती है। ऐसा लगता है कि शकों को परास्त कर उसने पंजाब पर, पंजाब तथा सिंध पर अधिकार कर लिया था। तक्षशिला उसकी राजधानी बनी। अस्पवर्मन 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 नामक जो राजा था वो जो पहले शकनरेश एजेज द्वितीय की अधीनता में क्षत्रप था, अब गोंडोफर्नीज की अधीनता स्वीकार करने लगा। ईसाई अनुश्रुति में उसे संपूर्ण भारत का राजा कहा गया है, जिसके शासनकाल में ईसाई धर्म का प्रचारक टेंट सेंट थॉमस भारत आया था। ठीक है, तो ईसाई अनुश्रुतियों में उसे संपूर्ण भारत का राजा कहा गया है, जिसके शासनकाल में ईसाई धर्म का प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया था। ठीक है, गोंडोफर्नीज के निर्बल उत्तराधिकारी। इस काल के सिक्के से दो राजाओं के नाम मिलते हैं, एबडगेसस तथा पकोरिस। ये दोनों ही निर्बल शासक थे। इसके बाद कुषाणों ने भारत पर आक्रमण किया। कुषाणों ने पार्थियनों को परास्त कर यहाँ अपना शासन कायम कर लिया, परंतु ऐसा लगता है कि पश्चिमी भारत में द्वितीय शताब्दी ईस्वी तक पल्लवों की सत्ता किसी न किसी रूप से बनी रही। सातवां नरेश गौतमी पुत्र सातकर्णी को नासिक गुहालेख में किसी पल्लव राजा को उखाड़ फेंकने का श्रेय दिया गया है। महाक्षत्रप रुद्रदामन की अधीनता में सुविशाख नामक पल्लव सौराष्ट्र में शासन करता था। पार्थियन राजाओं के सिक्कों पर धर्मीय अर्थात धार्मिक उपाधि उत्कीर्ण मिलती है।
ऐसा लगता है कि शकों के सम्मान वे भी भारतीय संस्कृति से प्रभावित हुए तथा उन्होंने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने पार्थियन राजाओं के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियोज में भी आपको इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी, तो बने रहें हमारे YouTube channel India old days पे।